हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो, तो दोस्तों ये क्लास हमारी पिछली क्लास की कंटिन्यूटी में रहेगी, क्योंकि ये पिछले ही क्लास का पार्ट है, ठीक है। तो थोड़ा सा कंटेंट रह गया था Vouching एंड वेरिफिकेशन का, वो हम समझ लेते हैं। वैसे छोटा सा कंटेंट रहेगा आज का Vouching वेरिफिकेशन का। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, जो कि होगा कंपनी ऑडिट। वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट चैप्टर है, specially for BCom honours. Although वो bcom में भी कई बार आया हुआ है, शायद 2019 में आया है उसमें से क्वेश्चन, बट स्टिल अभी के लिए वो इम्पोर्टेंट ज़्यादा रहेगा ऑनर्स के लिए। तो इसका मतलब ये नहीं है कि bcom वाले उसे पढ़ो ना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और जो सीए के अगर स्टूडेंट गलती से हैं भी जो आ, इस चीज़ को इग्नोर कर रहे होंगे, तो वो चैप्टर सीए की बुक में बहुत अच्छे से दे रखा है और उतने ही अच्छे से हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे उस चैप्टर में जितना कंटेंट है आपका। वो जो नेक्स्ट क्लास वाला पार्ट है दोस्तों, वो आपकी बुक में है ही नहीं, राइटर की बुक में भी नहीं है, जो बाहर की बुकें आई, बुक्स राइटर्स ने लिखी हैं अपनी अपनी, और du के खुद की बुक में भी नहीं है वो, बट उसमें से क्वेश्चन आ जाता है दो तीन सालों में एक बार, ठीक है। तो नेक्स्ट दो, दो या तीन क्लास में वो टॉपिक हो जाएगा और हमारा Auditing का पार्ट लगभग लगभग ख़त्म हो जाएगा। कोशिश रहेगी नेक्स्ट दो क्लासों में, बट फिर भी नहीं हो पाया तो तीन खिंच सकती हैं, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है एज ए नॉलेज पर्सपेक्टिव के हिसाब से, क्योंकि वो आप ऑफिस में जाके उसको as a tool, as a work आप यूज़ करते हो, वो नॉलेज आपको काम आती है डायरेक्टली। चलो जो भी होगा वो नेक्स्ट क्लास में समझेंगे जब भी उसको हम आ, पढ़ेंगे। चलो आज का टॉपिक है, मतलब पिछली क्लास का ही ये कंटिन्यू कंटिन्यूटी में रहेगा, ठीक है। What is vouching? देखो टॉपिक क्या है, vouching and verification. Vouching and verification लगभग लगभग सेम ही होता है, बस छोटे छोटे से पॉइंट होता है जहाँ पे आप फंस जाते हो या जहाँ पे आप कल को किसी को एक्सप्लेन नहीं कर पाते हो। <clears throat> Vouching क्या होता है? Vouching is just vouch करना। आ, जैसे मान लो ये किसी किसी का क्वेश्चन पेपर पड़ा हुआ है किसी का, ठीक है, मिड टर्म का किसी का क्वेश्चन पेपर पड़ा, मान लो कोई बिल है, ठीक है, इस बिल में जो लिखी हैं चीज़ें, इसको वाउच करना, इसको देखना, इसमें सब कुछ कंटेंट पूरा है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें जो इसमें दी हुई हैं वो एंट्री करी हुई है कि नहीं करी हुई, डॉक्यूमेंट के बेस पे चीज़ों को चेक करना, डॉक्यूमेंट्री चीज़ों को चेक करना, उसके अंदर जो डेटा है उसको चेक करना, ठीक है, क्रॉस वेरीफाई करना कि उसकी एंट्री हो रखी है कि नहीं हो रखी। This is called vouching. बस इतना ही।
अब बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं इसको एक एक दो दो घंटे चार चार घंटे में आ, समझते हैं। नहीं, बस इतना ही है कि पीस ऑफ पेपर यानी डॉक्यूमेंट है, जो एविडेंस है, जो सबूत है, उसमें देखना। मान लो ये बिल है, मान लो ये सेल्स का बिल है, तो इसमें क्या होना चाहिए, इसमें होना चाहिए डेट होनी चाहिए, ठीक है, किसी कॉर्नर में डेट होनी चाहिए। मान लो यहाँ पे डेट हो, ये पेपर है, वैसे कहीं इसको समझना मत, बिल है, फॉर एग्जांपल लेके चल रहा हूँ मैं। यहाँ पे मान लो डेट है, यहाँ पे पार्टी का नाम आ गया, हमने इस पार्टी को सेल्स किया, और यहाँ सबसे ऊपर हमारा नाम आ रहा है, हमारा बिल आ रहा है, हमारा एड्रेस आ रहा है, हमारा आ, क्या बोलते हैं जीएसटी नंबर आ रहा है, यहाँ पे पार्टी का नाम आ रहा है, पार्टी का एड्रेस आ रहा है, पार्टी का जीएसटी नंबर आ रहा है। ये उसके उसके नीचे यहाँ पर मान लो आइटम बने हुए हैं, हमने ये माल बेचा, ये माल बेचा, ये माल बेचा। जैसे हम जूतों का एग्जाम्पल ले रहे हैं स्टार्टिंग से, तो हमने इतने जूते बेचे इस वाले मॉडल के, इतने जूते बेचे इस वाले मॉडल के, यहाँ पर यहाँ पर उसका टोटल अमाउंट आ गया, फिर उसके बाद जीएसटी कैलकुलेट हो गया, टोटल अमाउंट आ गया, और यहाँ पे एक साइन आ गए, जो बिल इशू करेगा ना हमारी कंपनी में, जो हमने अकाउंटेंट बिठा रखा है, उसके साइन आ गए। ये तो हमने चेक कर लिया बिल। अब यही बिल की एंट्री का सही से दी हुई है, हमारी बुक में इसके एंट्री लगी हुई है, इतनी सेल्स की एंट्री एबीसी को हमने ये सेल्स की एंट्री इस दिन पे दी थी। This is called vouching, that's it. इतना ही है Vouching में समझने के लिए दोस्तों, ठीक है। सेकंड वेरिफिकेशन क्या होता है sir? Sir vouching verification sir सुनने में तो सेम ही लग रहा है। नहीं दोस्त, वेरीफाई करना, एक को दूसरे से वेरीफाई करना। अब आप कहोगे सर ये तो हमने उसमें भी किया था Vouching में। नहीं, Vouching में हमने सिर्फ डॉक्यूमेंट चेक किया था, उसकी एंट्री चेक की थी। ठीक, अगर डॉक्यूमेंट ही ना होता तो हम एंट्री कहाँ से चेक करते। यहाँ पे क्या है वेरिफिकेशन में, it is related to mainly asset and liability, ठीक है। अब आपको समझ में आएगा थोड़ी देर में, अभी इतना समझ के चलो दो मिनट के लिए। Vouching relates to our P and L item, profit and loss के आइटम, ठीक है। Vouching जनरली हम प्रॉफिट एंड लॉस के आइटम को चेक करने के लिए करते हैं। जैसे एक्सपेंस किया आपने, ठीक है, कोई भी एक्सपेंस किया, खर्चा किया, रेंट किया, रेंट पेमेंट में क्या आपने ऑनर को रेंट भेज दिया, पे कर दिया, खत्म। अब रेंट, रेंट जो, रेंट जो चीज़ है आर ई एन टी, कहीं दिखता तो नहीं है ना हमें, ठीक है। और वेरिफिकेशन क्या है, या फिर कोई एक्सपेंस मान लो, अभी हम Vouching पे ही रहते हैं, कोई एक्सपेंस मान लो, चाय पिलाई आपने स्टाफ को, ठीक है, चाय उसने पी ली, एक्सपेंस का खर्चा आ गया, बिल आ गया, आपने बिल देखा, हाँ भाई इतने की चाय पी थी मेरे स्टाफ ने एक महीने के, ये रहा इसकी बिल, ये रहा, ये रहा इसका बिल और ये रही इसकी एंट्री, ये क्रॉस वेरीफाई कर लिया, this is called vouching, that's it. <clears throat> Verification में क्या होता है, जैसे हम बेसिकली एसेट का एग्जांपल ही लेते हैं कि एसेट खरीदा, हम ये वाला एग्जांपल बहुत पहले से लेते हुए आ रहे हैं। एसेट खरीदा, देखा कि एसेट हमारे पास फैक्ट्री में पड़ा हुआ है, उसका बिल हमारे पास आया, तो बिल देखा, हाँ भाई हमने दस लाख का एसेट खरीदा है, बिल देख लिया, अच्छा बिल ये हमारे नाम पे ही है, यानी कंपनी के नाम पे ही है, और हमारे नाम पे मतलब मैं तो ऑडिटर हूँ ना, सॉरी, मतलब कंपनी के नाम पे ही है, और एसेट जो है वो फैक्ट्री में पड़ा हुआ है। तो हमें, हमने वेरीफाई क्या किया, वेरिफिकेशन, वेरीफाई कि ये रहा बिल, ये रहा एसेट का बिल, और इस बिल के अगेंस्ट ये देखो मशीन पड़ी हुई है यहाँ पे। हम क्या चेक करेंगे, मशीन हमारे पास है, उसकी एग्जिस्टेंस, बिल हमारे नाम पे, बिल हमारी कंपनी के नाम पे है, और ये ऑथराइज्ड है यानी पक्का बिल है, इस पे जीएसटी भी है, जहाँ से हमने खरीदा था एसेट उसने साइन किया हुआ कि हाँ हमने उसके यहाँ से खरीदा था, उसका जीएसटी नंबर है, ये सारी चीज़ें उसका एग्जिस्टेंस चेक कर रहे हैं, यानी वेरीफाई कर रहे हैं कि ये एसेट है कि नहीं है। जैसे मान लो ये है वो मशीनरी, मान लो ये मशीनरी खरीदी, इसका ये बिल है, ठीक है, इसका ये बिल है, हमने बिल से देखा और इससे वेरीफाई कर लिया कि हाँ जाके फैक्ट्री में कि देखो ये मशीन पड़ी हुई है। इसे बोलते हैं वेरिफिकेशन। सिर्फ हम ये चेक कर लेते हैं अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में इसकी एंट्री हुई है नहीं हुई, तो हमारा रह जाता वो सिर्फ Vouching, ठीक है। इसीलिए जनरली, जनरली नहीं, यही मीनिंग ही होता है, जब हम पी एंड एल के आइटम को चेक करते हैं बिल्स के थ्रू, उससे बोलते हैं हम Vouching. और जब हम एसेट एंड लाइबिलिटी को चेक करते हैं उसे बोलते हैं हम वेरिफिकेशन। अब सर एसेट और लाइबिलिटी में तो सर लोन भी आता है, एसेट में तो सर हमारा डेटर भी आता है, तो क्या वो भी वेरिफिकेशन में आएगा? यस सर, वो भी वेरिफिकेशन में ही आएगा, उसे भी हम वेरीफाई करते हैं, ना कि Vouching में आता है वो। सर वो वेरीफाई कैसे माना जाएगा, उसमें तो कोई चीज़ है ही नहीं। डेटर से जो हमने मान लो कोई सेल करा, हमारा डेटर का बैलेंस खड़ा है पी एंड एल में, उसे तो आप वेरीफाई <coughs> वेरिफिकेशन कैसे करो, सॉरी वेरीफाई कैसे मानोगे, उसे Vouching क्यों नहीं मानोगे? तो देखो दोस्त, डेटर का बैलेंस ना हमेशा पड़ा रहता है, बैलेंस शीट में उसका आइटम पड़ा रहता है डेटर का, ठीक है। उस आइटम को हम वेरीफाई उसके बिल से तो करते ही हैं, सेल्स के बिल से तो कर ही लेते हैं, ठीक है। सेल्स जो सेल की एंट्री है वो तो Vouching में चली गई, लेकिन उस सेल के बाद जो बैलेंस रह गया डेटर का वो हम वेरीफाई करते हैं। सर वेरीफाई कर सके तो उसे हम देख थोड़ी सकते हैं आंखों से, जैसे हम फिक्स एसेट्स को देख सकते हैं, आपने बिल से क्रॉस वेरीफाई कर लिया, तो सर डेटर कैसे देख सकते हो? देखो दोस्त, डेटर का बैलेंस हम क्रॉस वेरीफाई करते हैं कि 10 सेल करी थी मैंने मिस्टर <coughs> अमन को, ठीक है, मैंने सेल करी थी मिस्टर अमन को, यहाँ पे मान लो डेटर है हमारा, ठीक है, यहाँ पे मान लो अभी सिर्फ एक ही बंदा है अमन, इसका 10 लाख का बैलेंस पड़ा हुआ है, इसको हमने करी थी दस, दस बिल काट, चलो 15 मान लेते हैं इसको, 15 बिल काटे हैं इसको, पंद्रह बिल काटे हैं, मान लो पंद्रह लाख की सेल की है, लेकिन दस लाख से अभी भी पड़े हैं, दस लाख से मतलब हमें अभी भी लेने हैं। तो हम वेरीफाई कर रहे हैं इन पंद्रह बिल्स को इसके बैलेंस से, इन बिल को इसके बैलेंस से वेरीफाई कर रहे हैं कि हाँ पंद्रह में से पाँच इसने बैंक में दे दिया है, यानी कैश रिसीव कर लिया है पाँच लाख, और बचा हमारा कितना, दस लाख, ठीक है। और हमने पहले भी पढ़ा था इसको <clears throat> कि कभी-कभी हम डेटर से कॉन्फर्मेशन लेते हैं, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। कॉन्फर्मेशन लेते टाइम हम करेंगे ना कि हम अमन को भेज देंगे एक लेटर कि अमन भाई एज अ ऑडिटर कि अमन ये बताओ हमारी बुक्स में ना आपका दस लाख का बैलेंस आ रहा है, आपकी बुक में हमारा बैलेंस कितना आ रहा है क्रेडिटर का। तो अमन अपने बुक्स भेज देगा, लेजर भेज देगा, उसमें हम देख लेंगे कि हाँ हमारी बुक में डेटर दस लाख का आ रहा है, उसकी बुक में क्रेडिटर दस लाख का आ रहा है, यानी दोनों सही बुक्स बनी है, ठीक है। तो जो भी बैलेंस शीट के आइटम होते हैं, चाहे वो लाइबिलिटी हो चाहे वो एसेट हो, इनको चेक करना, ये सारा आता है हमारा वेरिफिकेशन में। I hope ये क्लियर होगा, ठीक है। और जो भी पी एंड एल के आइटम है, पी एंड एल के आइटम को चेक करना हमारा आएगा कितने, Vouching में, ठीक है दोस्तों। <clears throat> चलो अब इसको हम पढ़ लेते हैं, मैं पढ़ना कैसे कैसे है, याद कैसे कैसे रखना है इसको। Vouching, vouching consist comparing entries of books of account with documentary evidence. देखो क्या है, क्या कंपेयर करते हैं हम, कंपेयरिंग एंट्रीज, ठीक है, इन बुक्स ऑफ अकाउंट में किससे, विद डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, ठीक है, समझ में आ गया। यानी जो भी हमने एंट्री की है अपनी बुक्स में उसको कंपेयर करते हैं उन बिलों से, बिल से जो हमारे पास पड़े हैं, इनवॉइसेस पड़े हैं, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, या फिर लोन, लोन कह रहा हूँ, कोई, आ, क्या बोलते हैं उसको, सीरीज ऑफ बिल्स आ जाते हैं ना, जैसे आ, हर महीने आपका मान लो नेट का बिल आता है हर महीने, ठीक है, तो सीरीज ऑफ बिल भी कई बार आपको तीन महीने, चार महीने, छः महीने, साल भर का एक के साथ आता है, ठीक है, उसके साथ कोई अग्रीमेंट भी बना होता है उसको, यानी डॉक्यूमेंट बना होता है ना, कोई डॉक्यूमेंट को चेक करना एंट्रीज से, this is called vouching, that's it, ठीक है। तो आपको ये वर्ड ध्यान रखने हैं। अब इसी को देखो अलग तरीके से समझा रखा है, examination by auditor all the documentary evidence which are available to support authenticity of the transaction entered in client's record. इसमें बस आपको नया वर्ड क्या देखने को मिला, ऑथेंटिसिटी। ये मार्क कर लो, मैं अभी समझाता हूँ इसको।
ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। वैसे मैंने बता ही दिया था जब मैंने आपको बिल दिखाया था ऐसा बोल करके, और मैंने बोला था यहाँ पे साइन होने चाहिए, ठीक है। मान लो सेल्स का बिल काटा तो मेरे कंपनी में, मतलब मेरे क्लाइंट की कंपनी में सेल्स का बिल काटने की अथॉरिटी एक ही बंदे के पास है, वही सेल कर सकता है, उसी के साइन होने चाहिए यहाँ पे। ये नहीं कि मेरी कंपनी में सौ एम्प्लॉई हैं तो कोई भी जाके सामान बेच रहा है, माल बेच रहा है, नहीं। सेल्स का डिपार्टमेंट होगा, वहाँ पे एक ऑथराइज्ड बंदा होगा, वही बिल काट सकता है। तो वो चीज़ भी चेक करना, यानी ऑथेंटिसिटी बिल की, कि हाँ बिल जो मैंने सेल का करा है, मेरी कंपनी ने सेल का करा है, वो ऑथेंटिक है या नहीं है, यानी उसमें सही बंदे ने उसको बिल इशू किया है कि नहीं किया, सही बंदे ने माल बे, बेचा है कि नहीं बेचा, ठीक है। चलो ऑब्जेक्ट क्या होते हैं? ऑब्जेक्ट सारी चीज़ें हमने पढ़ ही ली हैं, बस आपको मैं मार्क करवा देता हूँ कि सारे ट्रांजेक्शन प्रॉपरली रिकॉर्डेड हैं। एसेट की एंट्री मतलब एक्सपेंस की एंट्री एक्सपेंस में जा रही है, एसेट क्या बोलते हैं, इनकम की एंट्री इनकम में जा रही है, मतलब प्रॉपरली रिकॉर्ड है कि नहीं है। Ascertain the record transaction genuinely connected with the business, मतलब जेन्युइनली बिजनेस की तो है ना। हमारा काम है जूते बेचने का, ऐसा तो नहीं है कि हमने बाइक बेचना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। हमारे बिजनेस से ही तो चीज़ रिलेटेड होनी चाहिए ना। Voucher is support of the entries legally valid, देखो यहाँ पे पॉइंट याद रखना, वो लीगली वैलिड तो है ना, ऐसा तो नहीं है दोस्त आप ड्रग्स खरीद रहे हो, ड्रग्स लीगल नहीं है इंडिया में, बाहर के कुछ कंट्रियों में है, इंडिया में लीगल नहीं है, ठीक है। कोई भी ट्रांजेक्शन है वो लीगल होनी चाहिए, मैंने जस्ट एक एग्जांपल दिया। ऑथेंटिक वर्ड देखो यहाँ पे भी आ गया प्रॉपरली। देखो मैं जो मैंने कहा था ना बिल में सारी चीज़ें बताई थी, डेट होनी चाहिए, ऑथेंटिक होना चाहिए यानी साइन होने चाहिए, एड्रेस होना चाहिए और कोई फ्रॉड नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें देखनी होती है बेसिक, और इसमें कोई अलग से चीज़ देखने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो दो पॉइंट है ना ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। देखो लास्ट वाले पॉइंट में देखो ऑथराइज वर्ड आ गया, ऑथराइज वर्ड हमने यहाँ भी पढ़ लिया, ऑथेंटिक यहाँ पढ़ लिया, ऑथेंटिक यहाँ भी आ गया। आप इसको लिख सकते हो ऐसे भी।